हेलो फ्रेंड्स, हम लोग कर रहे थे physical classification of children with diverse needs. इसमें हमने क्लासिफिकेशन के बारे में तो लास्ट टाइम कर लिया था कि कौन-कौन से ये वाले बच्चे होते हैं, लेकिन आज हम इस वीडियो में इनकी जो physicaldiversity की क्लासिफिकेशन है वो करेंगे कि physicaldiversity वाले बच्चों को दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, सेंसरी physicaldiversity यानी कि संवेदी शारीरिक विविधता और नॉन सेंसरी physicaldiversity यानी कि गैर संवेदी शारीरिक विविधता। तो आज इस वीडियो में हम सिर्फ सेंसरी physicaldiversity में विजुअल डाइवर्सिटी के बारे में ही पढ़ेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे कि विजुअल डिसेबिलिटी का मतलब क्या है, और उससे भी पहले हम बात करते हैं सेंसरी physicaldiversity की, कि सेंसरी physicaldiversity क्या होती है या संवेदी शारीरिक विविधता क्या होती है। अब इसमें हम बात करेंगे कि जो बच्चा है उसमें बहुत तरह का इम्पेयरमेंट होता है और जो उसका इम्पेयरमेंट सेंसरी ऑर्गन्स की वजह से है, जो हमारे शरीर में फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं, जो सेंसरी ऑर्गन्स की वजह से बच्चे में इम्पेयरमेंट है, हम उसको कहेंगे सेंसरी physicaldiversity. इसकी वजह से बच्चा जो है वो फंक्शन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है। Sensory impairment is generally used to refer to visual और हियरिंग इम्पेयरमेंट। नॉर्मली हम लोग जो सेंसरी डाइवर्सिटी है उसको हम दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, एक विजुअल और दूसरा है hearing. Visual impairment is considered the most severe and traumatic physical handicap. इसमें से भी जो visual, अ, physicaldiversity है उसको हम बहुत ज़्यादा सीवियर मानते हैं या होती है। And individual receive impression of the world only through the sense organs. अब क्योंकि उस केस में बच्चा जो है वो दुनिया के बारे में जानता है सिर्फ अपने सेंस ऑर्गन्स जो रह गए बाकी उनके ऊपर डिपेंड करता है। Visual sensation is one of the most important sense organs. इसको इंपॉर्टेंट है विजुअल सेंसेशन क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंस ऑर्गन है और बहुत ज़्यादा जो इंप्रेशंस हैं जो बच्चा देखता है और उन इंप्रेशंस को वो ब्रेन तक पहुंचाता है वो सारे देखने से ही हैं। सेंस ऑर्गन जो हैं वो विजुअल वाला जो है उसी से जो बच्चा है वो ऑब्जर्वेशन के थ्रू नॉलेज को अक्वायर करता है फ्रॉम the environment.
इसलिए जो visual impairment है वो इंडिविजुअल को इन्फ्लुएंस करता है फिजिकल में, मेंटल में, सोशल में, एजुकेशनल में और वोकेशनल एस्पेक्ट्स में। इन अलग-अलग एस्पेक्ट्स में जो विजुअल एस्पेक्ट है या विजुअल सेंसेशन है वो बहुत ज़्यादा रोल प्ले करती है। अब बात करेंगे विजुअल डाइवर्सिटी की या डिसेबिलिटी की, कि क्या है। Senses are said to be the gateway of knowledge. यही मैंने पहले कहा कि जो सेंसेस के द्वारा ही बच्चा ऑब्जर्व करता है अपने एनवायरनमेंट में जो भी सिचुएशंस हैं, जो भी इवेंट्स उसके इर्द गिर्द हो रहे हैं, उन सबको बच्चा जो है वो सेंस करता है। इसीलिए इसको गेटवे ऑफ नॉलेज भी कहा गया। जो हमारे पांच सेंस ऑर्गन्स हैं उनमें से जो देखना है, साइट है या आईज हैं, उनका जो है यूनिक एडवांटेज है, क्योंकि यही हमें नॉलेज और इंफॉर्मेशन जो है इसके द्वारा हमें एनवायरनमेंट से मिलती है। और ये जो बच्चे हैं ये या तो पूरी तरह से ब्लाइंड हो सकते हैं या फिर पार्शियली ब्लाइंड हो सकते हैं। इसके बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। They were the first group of for whom social and educational provisions have been made. और यही विजुअल ही डिसेबिलिटी वाले बच्चे हैं या इम्पेयरमेंट वाले बच्चे हैं जिनके लिए सबसे पहले जो है एजुकेशनल प्रोविजंस बनाई गई और उन्हीं के राइट्स के बारे में भी सबसे पहले बात हुई है। अब इसमें जो हमने पहले बात करी कि कुछ बच्चे तो टोटली ब्लाइंड होंगे और कुछ बच्चे हो सकता है कि उनको कुछ दिखाई देता हो। Some can perceive only the difference between light and dark. अब जो पार्शियली ब्लाइंड बच्चे हैं वो कुछ बच्चे जो हैं वो लाइट और डार्क में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, कुछ बच्चे डे और नाइट में डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे, पर उन लोगों को पूरी शेप नहीं दिखती है चीजों की जो उनके सामने होती है, वो सिर्फ डिफ्रेंशिएट कर पाते हैं डे एंड नाइट में। All such children need special care. इन सभी बच्चों को स्पेशल केयर और प्रोविजंस की जरूरत है education के लिए, ट्रेनिंग के लिए, रिहेबिलिटेशन के लिए, ताकि ये लोग भी पढ़ लिख कर अपना समाज में अच्छा रोल प्ले कर सकें। स्पेशल पर्सनल इंस्ट्रक्शनल मटेरियल भी चाहिए इनको, करिकुलर अडेप्टेशन चाहिए, करिकुलर हमें इनके अकॉर्डिंगली चेंज करना पड़ेगा और इनकी हेल्प करनी है ताकि ये एजुकेशनल और वोकेशनल कॉम्पिटेंसी पूरी तरह से हासिल कर सकें। Low vision is defined in terms of clarity. अगर किसी की लो विजन है तो उसको क्लियरली नहीं दिखाई देगा। Whereas partial sightedness is defined in terms of distance from the Snellen chart. अब ये स्नेलन चार्ट क्या है, इसको हम अलग से मैं वीडियो अभी बनाऊंगा डिटेल में, आप उसको वीडियो को देख के अच्छी तरह से इसको समझ सकते हो कि स्नेलन चार्ट क्या है। तो जो व्यक्ति लो विजन है उसको तो क्लैरिटी की प्रॉब्लम आएगी, और जो पार्शियली साइटेडनेस की प्रॉब्लम है उसको दूर से देखने में प्रॉब्लम है। वो कितनी एक्यूटी होनी चाहिए उसकी, वो हम उसमें डिटेल में बात करेंगे। नॉर्मल आईसाइट जो है वो सिक्स बाई सिक्स यानी कि सिक्स मीटर बाई सिक्स मीटर और ट्वेंटी बाई ट्वेंटी फीट ये है। ये हम जब स्नेलन चार्ट करेंगे तो उसमें डिटेल में बात करूंगा। According to Baraga 1983, a visually handicapped child is one whose visual impairment interfere with the optimal learning and achievement. Unless adaptations are made in the methods of presenting learning experiences, the nature of materials used and or in the learning environment. तो इन्होंने कहा कि विजुअली हैंडीकैप बच्चा वो है जिसको visual impairment है जो कि उसके लर्निंग में इंटरफेयर करती है। अगर लर्निंग में इंटरफेरेंस होगी, बच्चा अच्छे तरह से लर्न नहीं कर पाएगा, तो उसकी अचीवमेंट भी लो होगी। और ये तब तक रहेगा अनलेस हम अडेप्टेशंस नहीं करते, हम कुछ चेंजेस नहीं करते। किस चीज में चेंजेस करने पड़ेंगे? मेथड्स में, लर्निंग एक्सपीरियंसेस में, मटेरियल में और एनवायरनमेंट जो हम उन बच्चों को प्रोवाइड करते हैं, हमें उसमें चेंजेस करने पड़ेंगे। Visual impairment is defined as the decreased ability to see to a degree that causes problem not fixable by usual means such as glasses or medication. तो visual impairment वो है जिसमें बच्चा जो है उसकी देखने की जो एबिलिटी है वो कम हो जाती है और हम उसको ठीक नहीं कर सकते जो नॉर्मल तरीके हैं, जैसे चश्मे लगा के या कोई दवाई दे के, दवाई डाल के आंखों में हम उसको ठीक नहीं कर सकते हैं, तो हम उसको visual impairment कहेंगे। Thank you.